नमस्कार दोस्तों, मैं दिगेश स्वागत करता हूँ आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल DIGESHSHALA पे। आज का लेक्चर हमारा होगा लेक्चर नंबर 17, जिसमें हम changing profit sharing ratio among existing partners का एक नया टॉपिक समझेंगे। वो होगा goodwill, कि अगर एक पार्टनर कुछ goodwill वगैरह लेकर आ रहा है, वैसे तो goodwill लेकर आता नहीं, ये जो बेसिकली goodwill का टर्म है वो क्या है, किस तरीके से इस पीएसआर में, उस पर हमको अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो ये है हमारा लेक्चर नंबर 17। इसके पहले वाले लेक्चर अगर अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाकर देख लेना, क्योंकि इसके जस्ट लेक्चर नंबर 15 और लेक्चर नंबर 16 में मैंने ये चैप्टर स्टार्ट करवा दिया था और उसमें काफ़ी कुछ डिस्कस हो चुका है कि ये पीएसआर क्या होता है, फिर ठीक है, सेक्रीफाइसिंग रेशो क्या होता है, गेनिंग रेशो क्या होता है, ये सब लेक्चर नंबर 15 और 16 में डिस्कस हो चुका है। तो प्लीज़ अगर आपने नहीं देखा हो तो वहाँ जाकर देख लेना। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा जो class 12 का शेड्यूल है वो इस तरीके से है। मंडे वेडनेसडे फ्राइडे शाम 8 बजे क्लास जो आपकी क्लास है वो अपलोड होती है। और class 11th accounts का पूरा का पूरा जो पूरे की पूरी कोर्स है वो फ्री में अवेलेबल है। तो नीचे जाकर आप देख सकते हो, नीचे कहाँ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स कैसा होता है कई लोग ये नहीं पूछते हैं मुझसे, तो भाई यहाँ पर जैसे ही नीचे आप जाते हो ना, इसी एक नीचे करने का एक बटन होता है, इसको जैसे ही करोगे नीचे से ये पूरा पूरा ऐसा ओपन हो जाता है। तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे के रखा हुआ है, उस लिंक पे जाइए तो सीधा के सीधा आप पूरे lectures की playlist के लिंक में चले जाओगे, तो आपको सब मिल जाएगा, ठीक है। तो देखो, बात करते हैं सबसे पहले कि ये goodwill क्या है, डिटर्मिनेशन ऑफ goodwill कैसे होती है। तो सबसे पहले तो मुद्दे की बात करते हैं, ठीक है, जो अपन को समझ में नहीं आता। मुझे तो ये चीज़ समझ में नहीं आती है goodwill है क्या चीज़, ये पीएसआर से goodwill का क्या लेना देना है, मुझे तो ये समझ में नहीं आता, ठीक है। तो वो चीज़ हम समझते हैं। कैसे समझेंगे? मान के चलो एक कंपनी है या फर्म है, सॉरी partnership firm है, जिससे 100 रुपये का प्रॉफिट होता है, उसमें दो पार्टनर्स हैं ए और बी। वो लोग कहते हैं हमारा जो profit sharing ratio होगा वो थ्री इस टू टू का होगा। तो इस हिसाब से ए को मिलेंगे 60 और बी को मिलेंगे 40 रुपीज़, ठीक है, अगर 100 रुपये का प्रॉफिट होता है तो। अब हुआ क्या, सी नाम का एक नया पार्टनर आया, उसने बोला मुझे भी चाहिए 20 रुपीज़। अब 20 रुपीज़ में कैसे लूँगा, 20 रुपीज़ इस तरीके से लूँगा कि 10 रुपये लूँगा मैं ए से और 10 रुपये लूँगा मैं बी से, मतलब इसके पास बचेंगे 50, इसके पास बचेंगे 30 और इसके पास होंगे 20, ठीक है। सिंपल सी बात ये हो गई। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से देखो, जो ए और बी हैं उन्होंने क्या करा, ए और बी ने अपना कुछ अमाउंट सेक्रीफाइस करा, ठीक है, ये दस दस रुपये उसने सेक्रीफाइस करे। ये 10 रुपये कौन से थे, ये 10 रुपये थे उनके प्रॉफिट के हिस्से में से, ठीक है। अब ये प्रॉफिट कौन सा होगा, ये प्रॉफिट हो सकता है सुपर प्रॉफिट होगा। सुपर प्रॉफिट मतलब ये वो प्रॉफिट होता है जो पुराने लोग, जो पुराने पार्टनर्स हैं, उन्होंने अपनी क्या करी होगी, goodwill क्रिएट करी होगी मार्केट में, ठीक है, अपनी goodwill क्रिएट करी होगी, उस goodwill के दम पर इन्हें हुआ होगा ये सुपर प्रॉफिट, ठीक है। उस सुपर प्रॉफिट के हिस्से में से ये लोग कुछ दे रहे हैं एक नए आने वाले पा, पार्टनर को, सी को।
जिसका इस सुपर, इस goodwill से कोई भी लेना देना नहीं था। ये सारी की सारी goodwill की मेहनत किसकी थी? ए और बी की। तो ए और बी क्या कर रहे हैं? अपनी बनी बनाई मेहनत को किसे दे रहे हैं? सी को दे रहे हैं। तो एक चीज़ बताओ, कोई क्या कुछ फ्री में देता है ऐसे कि भाई ए और बी की करी कराई मेहनत है, ये पहले से करी हुई मेहनत है और ये जो सी आए वो आकर इनकी मेहनत ले जाए, ठीक है, ये तो गलत है ना। तो सी क्या करेगा भाई, सी को मिल रहा है इनका सुपर प्रॉफिट का हिस्सा, तो सी क्या करेगा, इन दोनों को कंपनसेट करेगा, ठीक है। क्या कंपनसेशन करेगा? ये जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इन लोगों से ले रहा है इसका कंपनसेशन करेगा दस दस रुपये का, और इस कंपनसेशन को हम बोलते हैं प्रीमियम, ठीक है। इस कंपनसेशन को हम बोलते हैं प्रीमियम। किस चीज़ का प्रीमियम? तो प्रीमियम फॉर goodwill. ये goodwill के लिए प्रीमियम पे कर रहा है, goodwill के लिए जो इसने इनकी goodwill यूज़ कर रहा है, जो इसकी goodwill की वजह से इन्हें इसे प्रॉफिट होगा सी को, जो आ, कह सकते हैं मुनाफा होगा या जो इसे बेनिफिट मिलेगा, उस बेनिफिट का ये प्रीमियम पे कर रहा है, एक तरीके से कंपनसेशन दे रहा है। तो ये बात आपको समझ में आई? ये कहलाता है प्रीमियम फॉर goodwill. जो सी goodwill यूज़ करेगा उसके लिए वो प्रीमियम पे करेगा। कितना पे करेगा? तो जितना लेगा उतना पे करेगा, सिंपल सी बात है। आई बात आपको इतनी समझ में? ठीक है, तो यही होता है जो है प्रीमियम फॉर goodwill. इसी के बारे में हम पूरा पूरा डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में, ठीक है। इसी की एंट्री किस तरीके से होगा, क्या होगा, उसी को हम डिस्कस करेंगे। अब जो accounting treatment ofgoodwill है वो क्या बोलता है, मतलब accounting स्टैंडर्ड 26 है। अभी accounting स्टैंडर्ड 26 क्या है? तो यार देखो, हम सब के ऊपर, मतलब पूरे अकाउंटेंट्स के ऊपर एक बॉडी होती है जो हमारे हमें रूल्स एंड रेगुलेशन बताती है, वो होती है ICAI, institute of chartered accountant of India. ये सारे के सारे रूल्स और रेगुलेशंस को तय करती है, सारी गाइडलाइंस तय करती है, जिन गाइडलाइंस को हमें फॉलो करना होता है और इन्हीं को फॉलो करते हुए हमें सारी की सारी चीज़ों को रिकॉर्ड करना होता है, ठीक है। तो ए एस ट्वेंटी सिक्स जो कि आई सी आई ने इशू किया है वो हमें ये बताता है कि किसी भी goodwill को हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते, किसी भी सेल्फ जनरेटेड goodwill को, किसी भी सेल्फ जनरेटेड goodwill को हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते। हम सिर्फ और सिर्फ परचेज्ड goodwill को रिकॉर्ड कर सकते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ परचेज्ड goodwill को रिकॉर्ड कर सकते हैं। परचेज goodwill सिंपल सी बात है, बहुत सीधा सीधा मतलब है इसका। परचेज मतलब किसी से हमने खरीदी हुई हो तो ही रिकॉर्ड कर सकते हैं। जैसे हमारे ए और बी का फर्म था, अगर ये किसी दूसरी फर्म अल्फा बीटा से goodwill खरीदते तो ही इसे रिकॉर्ड कर सकते थे, अदरवाइज ये इसके अलावा किसी भी कंडीशन में रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो हमारा केस क्या था? हमारा केस यह था, ये था कि ए और बी जो थे पार्टनर्स थे, सी नाम का एक नया पार्टनर आया, उसने क्या किया, इसके goodwill के कंपनसेशन में इन्हें प्रीमियम पे करा, ठीक है, इन्हें प्रीमियम पे करा तो एक तरीके से देखा जाए तो इन्हें goodwill के बदले पैसा तो मिल रहा है, ठीक है। एक तो इनडायरेक्टली देखा जाए तो ए और बी को क्या हो रहा है, इनके goodwill के बदले पैसा मिल रहा है, ठीक। लेकिन हम क्या कर सकते भाई, इनका जो goodwill था वो इन कैश हो गया, जो इनका goodwill था वो इन कैश हो गया, इन कैश मतलब वो कैश में कन्वर्ट हो रहा है, ये तो हमें दिख रहा है। लेकिन हम इसे एज अ goodwill तो रिकॉर्ड कर ही नहीं सकते। हमें ये चीज़ पता है कि ये जो पैसा आ रहा है वो goodwill की वजह से आ रहा है, ये जो प्रीमियम आ रहा है वो goodwill की वजह से ही आ रहा है, बट बट फिर भी हम उसे रिकॉर्ड नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि क्लियर क्लियर इस कंडीशन को वो फॉलो कर ही नहीं रहा, कहीं से ही खरीदी नहीं जा रही है, ठीक है, इस चीज़ को ये फॉलो कर ही नहीं रहा। अगर ये फॉलो कर ही नहीं रहा तो हम इसे रिकॉर्ड भी नहीं कर सकते goodwill के नाम से, हम इसे goodwill के नाम से रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो हम क्या करते हैं, इस चीज़ को रिकॉर्ड तो करना है जैसे भी करके, हमें तो रिकॉर्ड करना ही करना है, तो हम क्या करते हैं इसे एज अ प्रीमियम, प्रीमियम के नाम से रिकॉर्ड करते हैं। तो यहाँ पर ए एस ट्वेंटी सिक्स ने हमें ये रास्ता दिखाया है कि अगर कुछ केसेस में नया पार्टनर कुछ अपने शेयर ऑफ goodwill लेकर आता है कैश में, ठीक है, कैश में लेकर आता है, ठीक है, अपने Capital के साथ साथ, मतलब Capital ला रहा है वो तो अलग ही है, उसके साथ में कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट भी लेकर आ रहा है कंपनसेशन देने के लिए, तो उसे हम एज अ प्रीमियम ट्रीट करेंगे, ठीक, और उसे क्रेडिट कर देंगे किसके में, ओल्ड पार्टनर्स के Capital अकाउंट में, उनके सेक्रीफाइसिंग रेशो में, ठीक है। ये जो है ए एस ट्वेंटी सिक्स हमें बोलता है, मतलब जैसे ये जो प्रीमियम आया, ये प्रीमियम आएगा, जैसे ये दस रुपये प्रीमियम लेकर आया था, दस रुपये ए के लिए, दस रुपये बी के लिए, यही लेकर आया था, ठीक है, तो ये दस रुपये ए के लिए, दस रुपये बी के लिए, तो हम क्या एंट्री मारेंगे इसकी, हम एंट्री कर देंगे premium account debit to A's account to B's account, ठीक है, इस तरीके से ये हम एंट्री करके इसे रिकॉर्ड कर लेंगे। इसके अलावा कुछ नहीं करना हमें, ठीक है। देखो कहीं भी goodwill का नाम लिया नहीं, नहीं लिया, तो इस तरीके से इसकी एंट्री होगी। ये बात आपको समझ में आई पक्का? अब देखो आप पूछ रहे होगे सर ऐसा क्यों किया आपने, ए और बी का तो एक तरीके से goodwill इन कैश हो रहा था ना, तो आप क्यों नहीं कर रहे इसको ऐसा? तो मैं ये बोलूँगा कि भाई देखो ना, ये जो goodwill है ये इनकी इनहेरेंट goodwill है, अगर मैंने इसे रिकॉर्ड कर लिया तो वायलेशन हो जाएगा। क्या वायलेशन हो जाएगा? ये एक तरीके से ये वायलेट हो जाएगा कि ये लोग सेल्फ जनरेटेड goodwill को, सेल्फ जनरेटेड goodwill को रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये हो जाता है एक तरीके से। और हम कभी भी सेल्फ जनरेटेड goodwill को बुक्स ऑफ accounts पर रिकॉर्ड नहीं कर सकते, तो हम वो रूल तोड़ देते हैं। इस चक्कर में हम लोगों ने क्या करा है, ये जो है प्रीमियम के थ्रू एंट्री करने का रास्ता अपनाया है। तो आई होप आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ चुकी होगी, ठीक है। और ये सारे के सारे जो नोट्स हैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पर नोट्स के लिए लिंक है, वहाँ मिल जाएंगे, तो परेशान मत होना, ठीक है। और स्क्रीनशॉट वगैरह के चक्कर में मत आना, आराम से यहाँ ध्यान दो। अभी आगे बढ़े, तो अब हम बात करते हैं कि ठीक है भाई, ये तो हम जो आपने रास्ता हमको बताया वो हमें समझ में आ गया। तो goodwill किस किस तरीके से रिकॉर्ड की जा सकती है, थोड़ा ये भी बता दीजिए आप। तो मैंने आपको बताया goodwill रिकॉर्ड करने का तरीका यही है कि उसे एज अ प्रीमियम के रिकॉर्ड रूप में रिकॉर्ड किया जा सकता है, ठीक है। Premium account debit to partners, old partners capital account, ठीक है, ये तरीका होता है रिकॉर्ड करने का। अब इसमें भी क्या है, दो वेज हैं, ठीक है। दो वेज कौन कौन से हैं, सबसे पहला बाय प्रीमियम मेथड और दूसरा है बाय रिवैल्यूएशन मेथड। पहला है प्रीमियम मेथड और दूसरा जो है रिवैल्यूएशन मेथड। दोनों का जो बेसिक बेसिक तरीका है, जो उसका दोनों का बेस है, वो मोटा मोटा बेस बिल्कुल सेम ही है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बस थोड़ा सा माइनर फ़र्क है, माइनर तो नहीं कह सकते लेकिन एक फ़र्क दोनों में है। वो फ़र्क क्या है वो धीरे धीरे हम समझ में समझ लेंगे, ठीक है। तो इस पूरे लेक्चर में मैं आपको यही समझाऊंगा कि प्रीमियम मेथड क्या होता है और रिवैल्यूएशन मेथड क्या होता है। और रिवैल्यूएशन मेथड को थोड़ा सा इंट्रो देके आपको छोड़ दूंगा क्योंकि अपने आप में पूरा का पूरा बड़ा टॉपिक है और इसको आने वाले लेक्चर, लेक्चर नंबर 18 में डिस्कस करूंगा, ठीक है। क्योंकि अगर इसको अभी डिस्कस कर लिया तो ये वीडियो कम से कम एक से डेढ़ घंटे की हो जाएगी, इसलिए मैं प्रीमियम मेथड की सारी कंडीशन आपको अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है। इसमें बेसिकली तीन कंडीशंस मिलेंगी आपको, वो तीनों कंडीशन अच्छे से समझा दूंगा और देन हम लोग जो है नेक्स्ट लेक्चर में रिवैल्यूएशन अच्छे से समझेंगे। अभी से इंट्रो देके छोड़ दूंगा मैं। तो बात करते हैं प्रीमियम मेथड की। प्रीमियम मेथड पे पूरा फोकस हो जाते हैं। तो प्रीमियम मेथड अगर आप यूज़ करोगे तो वहाँ पर आपको तीन सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। अब प्रीमियम के क्या सिचुएशन है, सबसे पहले सिचुएशन नंबर ए कि जो पेमेंट है वो जो सी आया, ठीक है, जो सी आया उसको दस दस रुपये की पेमेंट करनी है दोनों को, ए और बी को। तो पहली कंडीशन ये हो सकती है कि सी क्या करे, पुराने पार्टनर्स को प्राइवेटली वो चीज़ दे दे, ठीक है। पहला कंडीशन ये हो सकती है कि ये दस दस रुपये वो चुपचाप में प्राइवेट में जाकर दे दे। दूसरा क्या हो सकता है, जो वो पेमेंट है कैश की वो पुराने पार्टनर्स को दे दे और पुराने पार्टनर्स को देने के बाद, और दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि जो पेमेंट ऑफ कैश है वो प्राइवेटली ना किया जाए और फर्म के थ्रू ही किया जाए, मतलब अच्छे ओपनली किया जाए सबके सामने ही, ठीक है। और उसमें भी ये हो सकता है कि वो फर्म ही रिटेन कर ले या हो सकता है जो ओल्ड पार्टनर्स है उसे विड्रॉ कर लें, ये कंडीशन हो सकती है। तीसरा जो है, जो नया पार्टनर आ रहा है वो कोई कैश पेमेंट नहीं कर रहा है, तो इसकी जगह वो क्या करेगा, कुछ दूसरी तरीके से पेमेंट कर देगा, जैसे स्टॉक वगैरह दे दे या कुछ और कर दे, बस कैश नहीं देगा, इसके अलावा कुछ और देगा। तो ये तीन कंडीशन आपके सामने बन सकती हैं। तो एक एक करके इन तीनों कंडीशंस को समझ लेते हैं कि इन तीनों कंडीशन में किस तरीके से आपको एंट्री करनी है और किस तरीके से goodwill का एडजस्टमेंट करना है। तो सबसे पहला कंडीशन कि अगर वो बंदा आया और कैश के पेमेंट पार्टनर्स को प्राइवेटली कर दी तो क्या करेंगे। तो भाई मतलब इस तरीके से बात है कि सी आया दस बीस रुपये ले, ठीक है, ये बीस रुपये लेके दस दस रुपये दोनों को देने हैं ए और बी को। तो उसने क्या किया, चुपचाप इसे अपने घर पे बुलाया ए और बी को। सी ने क्या किया, चुपचाप ए और बी को घर पे बुलाया। घर पे बुलाने के बाद उसने बोला ये लो चुपचाप तुम अपना पैसे पकड़ो, ये तुम अपना पकड़ो और बाय बाय, ठीक है, टाटा टाटा, ये बोल दिया। तो बस ये बात क्या हुई, प्राइवेट नहीं, प्राइवेट में हो गई। ये चीज़ कहीं बुक्स ऑफ accounts में रिकॉर्ड ही नहीं कर सकते हम, क्योंकि ये चीज़ तो प्राइवेट में हुआ है। तो ये कंडीशन होती है। तो अगर कभी प्राइवेटली पेमेंट की जा रही है तो उसकी कोई भी एंट्री नहीं होगी, ये ध्यान रखना। उसकी हमें कोई भी एंट्री की ज़रूरत नहीं है, no entries are required, simple सी बात है। दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन ये है कि भाई कैश की पेमेंट करी है और ये ओपनली करी है, सबको पता दिख रहा है ये ओपनली करी है, ठीक है, ओपनली करी है और वो जो है रिटेन इन द बिजनेस, ठीक है, और बिजनेस में रिटेन की जा रही है। मतलब ए और बी को क्या हुआ, दस दस रुपये मिले और ये दस दस रुपये इन लोगों ने विड्रॉ नहीं करे, या अपने पर्सनल यूज़ के लिए विड्रॉ नहीं करे, और ये चीज़ को कहाँ रहने दिया उन लोगों ने, ये चीज़ को उन लोगों ने अपने फर्म में ही रहने दिया। ए और बी की जो फर्म थी ना उसके अंदर दस ये बीस रुपये को रहने दिया। तो ये कैसे रिकॉर्ड होगा ये समझ लेते हैं। तो देखो इसको कैसे रिकॉर्ड करना है बहुत आसान है समझना। देखो यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर बहुत सिंपल सा है, क्या करना होगा आप लोगों को। देखो यहाँ पर आप एंट्री इस तरीके से करोगे कि सबसे पहले ये कौन सी जो है वो बीस रुपये कैश लेकर आया, तो आप एंट्री करोगे कैश अकाउंट डेबिट। सबसे पहले एंट्री ये होगी कैश अकाउंट डेबिट, क्योंकि एसेट बढ़ रहा है फर्म का, तो cash account debit to premium account. Premium account नाम से हम लोग इसे अपनी Income शो करेंगे, टू प्रीमियम अकाउंट, ठीक है। ये फर्म की Income हो गई एक तरीके से। फिर क्या होगा, इसके बाद इस Income को हमें ख़त्म करना पड़ेगा, तो premium account debit to old partners account, ठीक है, टू ओल्ड पार्टनर्स अकाउंट। अब वो क्या करेंगे, उस बीस रुपये को, इस बीस रुपये को हम दस दस रुपये में बांट देंगे, ठीक है, उस बीस रुपये को हम दस दस रुपये में बांट देंगे। किसको बांट देंगे, ए और बी को। तो इनडायरेक्टली क्या हुआ, अगर आप ध्यान से देखो, ए और बी के पास दस दस रुपये पहुंच गए, ए और बी दस दस रुपये से क्रेडिट हो रहे हैं। क्रेडिट का मतलब यही होता है कि जो हमारा Capital अकाउंट है वो इंक्रीज हो रहा है। तो ए और बी के पास दस दस रुपये पहुँच गए। अब हम चाहते तो इन दोनों की कंपाउंड एंट्री भी कर सकते थे। वो कंपाउंड एंट्री क्या होती है, वो कंपाउंड एंट्री ये होती कि ध्यान से देखो, ये प्रीमियम जो है इसे हम हटा सकते थे, डायरेक्ट एंट्री कर देते cash account debit to A account to B account, ठीक है, to old partners account A और बी दस दस रुपये। इस तरीके से भी हम इसे कर सकते थे। बट मैं प्रेफर करूंगा कि स्टार्टिंग में आप ये वाला यूज़ करो, क्योंकि इसमें प्रीमियम शो हो रहा है कि हम लोग प्रीमियम का यूज़ कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन अच्छे से जो सॉल्यूशन है इसका वो अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अब आपका सवाल होगा कि सर ये बीस रुपये किस तरीके से बटेंगे, किस रेशो में बटेंगे। तो देखो अभी तो मैंने आपको बता दिया कि दस दस रुपये दोनों से ले रहा था, तो उसी रेशो में बांट दो। अगर ऐसा कुछ नहीं दिया हो कि भाई किस रेशो में बांट रहा है, जनरली क्वेश्चन में दिया रहता है कि इनका जो सेक्रीफाइसिंग रेशो है ए और बी का वो या तो होगा टू इस टू वन का, थ्री इस टू वन का, थ्री इस टू टू का, इस तरीके से दिया होगा। और अगर ना भी दिया हो, ना भी दिया हो तो देखो नोट लिखा हुआ है कि जब कुछ स्पेसिफिक नहीं दिया हो तो क्या करेंगे, जो सारा उनका ओल्ड रेशो है उसमें बांट दोगे। मतलब जैसे इनका रेशो क्या था, थ्री इस टू टू का रेशो था, तो टोटल बीस रुपये लेकर वो आ रहा था, तो आप क्या करोगे, इसको उस हिसाब से बांट दोगे। मतलब यहाँ पर इसके पास आ जाएंगे आ, कितने जाएंगे, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है, तो ये ट्वेंटी अगर देखो बांटे तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, हाँ तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फोर टू ज़ा एट, तो ट्वेल्व इस टू एट इस रेशो में जो है बट जाएंगे। अगर इसमें कुछ मेंशन ना हो, जैसे मैंने दस दस रुपये मेंशन कर दिए थे, अगर मेंशन ना होता तो आप इसको पुराने जो ओल्ड profit sharing ratio है उसी में इनको बांट देते। ठीक है, सिंपल सी ये बात समझ में आई। तो आगे बढ़ते हैं। तो आगे देख लो, सबसे पहले एक सिंपल वाला क्वेश्चन करते हैं कि ए और बी जो थे वो पार्टनर्स थे इन partnership firm, ठीक है, और उनका जो रेशो था वो थ्री टू टू का रेशो था, ठीक है, सिंपल सी बात हो गई। आगे देखते हैं, सी जो है partnership में आया किसके लिए, वन सिक्स्थ शेयर के लिए, और सी ने क्या करा, दो हज़ार रुपये लेकर आया, ये वो प्रीमियम का अमाउंट है, ये वो प्रीमियम का अमाउंट है जो वो लेकर आया, ठीक। A and B keep their mutual ratio unchange, इन्हें अनचेंज रखा, ठीक है। The amount brought by C will be retain in the business, business में रिटेन किया जाएगा। तो पास the journal entries, हमें journal entries करनी है, तो बिजनेस के बिजनेस में रिटेन किया जाएगा, इसका मतलब ये कंडीशन बन रही है, ठीक है, कि सी जो है कैश में पैसा लेकर आ रहा है और बिजनेस उसे रिटेन कर रहा है। तो आइए देख लेते हैं किस तरीके से इसकी जो है एंट्री की जा सकती है। तो सबसे पहले तो देखते हैं भाई, देखो तो यहाँ पर एंट्री सबसे पहले सिंपल सी क्या हो जाएगी, यहाँ सीधा सीधा अमाउंट दिया हुआ था टू थाउजेंड का, क्लियर क्लियर लिखा होता C brought two thousand for his share, तो इसमें क्लियर क्लियर प्रीमियम का अमाउंट दिया हुआ था। तो हम लोग एंट्री करेंगे, एंट्री क्या करेंगे, cash oblique bank account debit, ठीक है, कितने रुपए से, टू थाउजेंड से, क्योंकि सी टू थाउजेंड रुपीज़ ला रहा है, टू प्रीमियम अकाउंट, हम प्रीमियम के नाम से इसको बुक कर लेंगे। इस जो हमारा कैश बढ़ रहा था, कैश बढ़ रहा है और यहाँ पे हमारी Income बढ़ रही है, फर्म की Income कितने रुपए से, टू थाउजेंड से, ठीक है। फिर क्या करेंगे, फर्म जो है ये Income खुद तो रख नहीं सकती, तो वो इस Income को कम करेगी, प्रीमियम अकाउंट डेबिट, और जिनका ये पैसा है उन्हें बांट देगी। तो किसे बांट देगी, टू ए टू बी, ठीक, to A's account, to A's capital account, इसको अगर पूरा लिखूँ तो, और टू बीस Capital अकाउंट, ठीक है। तो कैसे बटेगा, तो ये टू थाउजेंड बटेगा। अब यहाँ पर देखो ऐसा तो कुछ लिखा ही नहीं था कि किस रेशो में बांटना है, तो ऐसा कुछ जब ना लिखा हो तो इनका जो पुराना रेशो होता है उसमें ही आपको बांट देना है। तो पुराना रेशो क्या था, थ्री टू टू का रेशो था, तो टू थाउजेंड को थ्री टू टू के रेशो में जब मैं बांटूंगा तो कितना जाएगा, तो ट्वेल्व हंड्रेड यहाँ जाएगा और फोर हंड्रेड यहाँ, सॉरी एट हंड्रेड यहाँ जाएगा, ठीक है। अब आपको रेशो में अगर बांटना ना आता हो तो नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसमें मैंने आपको क्या कहा था, रेशोज सिखाया है पूरा अच्छे से। इस पर्टिकुलर चैप्टर के लिए वो वीडियो मैंने बनाया है, क्योंकि क्योंकि कई बच्चों को रेशोज में दिक्कत आ रही है, तो आप वहाँ जाकर वो चीज़ देख सकते हो।
तो ये हो जाएगा बारह सौ रुपये, ये हो जाएगा आठ सौ रुपये। तो ये सिंपल सी एंट्री हमारी हो गई। तो ये पूरा का पूरा हमारा आंसर हो गया, ठीक है। ये सॉरी कट गया यहाँ से, ये हमारा आंसर हो गया। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अब चाहते तो आप इसकी कंबाइन एंट्री भी कर सकते थे। कंबाइन एंट्री क्या होती, cash account debit to A's account और बी's अकाउंट, ठीक है, to A's capital account to B's capital account, कितने रुपए हुए, टू थाउजेंड, तो यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड और एट हंड्रेड, इस तरीके से भी हो सकता था। मतलब मैंने क्या किया, प्रीमियम से प्रीमियम हट गया और इतना इतना हिस्सा बचा, ये बचा, ये और ये, इतना इतना बचा, ठीक है, इतना इतना बचा, सिंपल सा। तो ये भी एंट्री की जा सकती थी। खैर इतनी तो सिंपल से आपको ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी, ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अब इसमें अग-, अगला पार्ट देखते हैं। अगला पार्ट क्या है कि मान के चलो कि नया पार्ट, जो इसका थर्ड कंडीशन है, मतलब इसी में जो एक और कंडीशन थी, एक्चुअली मैं जो बताना चाह रहा था आपको, एक सेकंड रुक जाइए, इसको पीछे लेके जाना पड़ेगा बहुत सारा, ठीक है। ये मैं आपको बताई थी दूसरी कंडीशन में कि या तो हो सकता है बिजनेस में ही रिटेन कर लें, या हो सकता है पार्टनर जो है उसे विड्रॉ कर लें। तो अब ये कंडीशन बता देता हूँ कि यही चीज़ को अगर पार्टनर्स विड्रॉ करते तो क्या करना था हम लोगों को। तो देखो इसमें बता दे रहा हूँ, इसी से आगे बता दे रहा हूँ। इतना तो हमारा हो गया था कि प्रीमियम आ गया था, उस प्रीमियम को हम लोगों ने, हम लोगों ने जो है ए और बी के प्रॉपर Capital रेशियोज में बांट दिया था। अब आगे क्या करना है, अगर इन्हें विड्रॉ कर लिया तो, देखो विड्रॉ कर लिया तो कुछ खास नहीं है, विड्रॉ कर लिया तो ऑब्वियस सी बात है कि इनका Capital अकाउंट कम होगा, ठीक है, एस Capital अकाउंट और बीस Capital अकाउंट कम हो जाएगा। कम होगा तो डेबिट क्यों कम हो रहा है, क्योंकि Liability हमारी कम हो जाएगी इनके प्रति। तो ये बारह सौ रुपये और आठ सौ रुपये, और हमारे, जो फिर हमारा जो Partnership Firm है उस फर्म में से क्या जाएगा, कैश जाएगा, कैश कम हो जाएगा टू कैश या बैंक, ठीक, टू थाउजेंड। तो अगर इस तरी-, इस तरीके के क्वेश्चन आ जाए कि भाई उन लोगों ने पैसा विड्रॉ भी कर लिया, तो पहले आप ये दोनों एंट्री करोगे, एंट्री नंबर वन, ठीक है, प्रीमियम आने की, फिर एंट्री नंबर टू और फिर फाइनली जो है एंट्री नंबर थ्री। ये एंट्री क्या शो कर रही है, ये एंट्री ये शो कर रही है कि इतने से हमारा Capital अकाउंट मतलब Liability जो है, हमारी Liability, फर्म की Liability मतलब वो कम हो गई, और हमारा कैश जो हमारे पास था वो भी कम हो गया। अगर आपने थोड़े ध्यान से देखा हो तो थोड़ी देर पहले हमारे पास कैश आया था टू थाउजेंड का, और फिर क्या हुआ, फिर लास्ट में ये जो ए और बी है ये कैश निकाल के ले गए तो वो कैश कम भी हो गया। तो इस तरीके से हमारी पूरी की पूरी एंट्री हो गई। और अभी थोड़ी देर पहले आपने देखा था हमने जो थी Liability बढ़ाई थी, Liability को क्रेडिट करके, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, हमने Liability को क्रेडिट करके हमारी Liability इंक्रीज करी थी, और इसके बाद क्या हुआ भाई, इसके बाद ये हुआ कि ये लोग पैसा लेके जा रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है Liability डिक्रीज हो जाएगी और जो है हमारा कैश भी डिक्रीज हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर ऐसा क्वेश्चन में आए कि वो लोग विड्रॉ भी कर रहे हैं तो आप ये लास्ट थर्ड एंट्री कर दोगे, सिंपल सा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपसे आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ चुकी होगी और कोई भी डाउट इसके अंदर आपको नहीं रहा होगा। और इसके अंदर यही लिखा हुआ था कि अगर नया Capital जो नया सॉरी जो ओल्ड पार्टनर से अगर वो विड्रॉ कर लें तो क्या करना है, तो यही सब करना है जो मैंने अभी आपको करके दिखाया, ठीक है।
हाँ, एक चीज़ और है कि अगर प्रीमियम जो है वो कैश या goodwill, मतलब ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि प्रीमियम अगर कैश में लेकर आ रहे हैं तो goodwill नहीं शो कर सकते आप बैलेंस शीट के अंदर। तो ये तो आपको मैंने बता ही दिया कि भाई बैलेंस शीट आप goodwill का नाम कहीं भी यूज़ नहीं कर सकते, तो कहीं भी यूज़ नहीं कर सकते इसका मतलब उसे बैलेंस शीट में भी यूज़ नहीं कर सकते। यही नोट लिखा था, कुछ खास नहीं है इसके अंदर। आगे देखते हैं, लास्ट आगे है ये लास्ट चीज़। लास्ट क्या है कि मान के चलो कि प्रीमियम जो है वो काइंड में लाया जा रहा है। काइंड में मतलब कि मान के चलो जैसे स्टॉक में लेकर आ गया, ठीक है, या फिर कोई दूसरी चीज़ों में लेकर आ गया, मान के चलो कोई असेट लेकर आ गया, वो असेट मतलब कुछ भी चीज़ लाया, बस कैश लेके नहीं आया, कैश और बैंक वगैरह ये सब लेके नहीं आया, तो उसकी एंट्री हम किस तरीके से करेंगे, उसकी रिकॉर्डिंग हम किस तरीके से करेंगे। तो बहुत आसान है यार, बहुत बहुत ज़्यादा आसान है। कैसे आसान है, अभी तक आपने देखा था, अभी हम क्या कर रहे थे, अभी हम कैश या बैंक अकाउंट को डेबिट कर रहे थे, ठीक है, कैश या बैंक अकाउंट को डेबिट कर रहे थे टू प्रीमियम अकाउंट, और फिर क्या कर रहे थे, इस प्रीमियम अकाउंट को डेबिट करके हम ए और बी के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रहे थे, यही कर रहे थे ना वन और टू में। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यह है कि कैश और बैंक के अलावा वो कुछ और ला रहा है, काइंड लेकर आ रहा है, तो यह क्या करेंगे, कैश और बैंक को यूज़ ना करते हुए जो चीज़ वो लेकर आ रहा है उसे यूज़ कर लेंगे। इसका मतलब यहाँ पर हम यूज़ करेंगे, मान के चलो स्टॉक लेकर आ रहा है तो स्टॉक अकाउंट को डेबिट कर देंगे, ठीक है, stock account debit to premium account, stock account debit to premium account ये कर देंगे, और बाकी एंट्री तो वैसी की वैसी, premium account debit to A and B, ठीक है। यहाँ हमने क्या करा, स्टॉक शो कर दिया और अपना यहाँ प्रीमियम भी शो कर दिया, Income भी शो कर दी, फिर उस Income को कम किया और और बी के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया उसे। सिंपल सी बात है। तो अगर कैश और बैंक नहीं ला रहा, काइंड लेकर आ रहा है, तो काइंड में जो भी चीज़ लेकर आ रहा है उस चीज़ का नाम यहाँ पर लिख देंगे हम, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर क्वेश्चन दिया है कि और भी पार्टनर्स है टू इस टू वन के रेशो में, सी जो है वो वन फोर्थ, सी जो है वन फोर्थ शेयर लेकर आया and sacrifice for him in their old ratio, C brings a share of his premium in the form of goods, तो ये गुड्स के रूप में लेकर आया, ठीक है। ये देखो काइंड में क्या गुड्स के रूप में लेकर आया। तो the goodwill of the firm on C's admission is valued at twelve thousand, जो goodwill थी फर्म की वो बारह हज़ार रुपये मानी गई है, तो इसकी जनरल एंट्री पास करना है। तो यहाँ दो क्वेश्चन हैं, इस क्वेश्चन में दो चीज़ें हैं। सबसे पहले तो क्या लिखा हुआ है, ये नहीं लिखा कि सी कितना रुपये लेकर आया, सी हमको बस इतना पता है कि सी वन फोर्थ शेयर के लिए हिस्सेदार है और टोटल जो फर्म की goodwill है वो कितनी है, बारह हज़ार रुपये। तो सबसे पहले तो हमें सी का प्रीमियम अमाउंट जाना पड़ेगा कि सी का प्रीमियम कितना होगा, सी कितना प्रीमियम लेकर आएगा, ठीक है। तो वो कितना लाएगा, बारह हज़ार का वन फोर्थ, मतलब तीन हज़ार रुपये इतना लेकर आएगा। तो यह है प्रीमियम, इतना प्रीमियम से हमें एंट्री करनी है। तो आइए कर देते हैं। तो यहाँ पर देखो, आज थोड़ा सा बार बार जो है स्लाइड चेंज हो रही है, सॉरी उसके लिए। तो एंट्री कर देते हैं इसकी। एंट्री क्या होगी, एंट्री होगी इसकी कि गुड्स अकाउंट डेबिट, गुड्स तो वैसे नहीं बोलेंगे एक्चुअली स्टॉक, ठीक है, गुड्स नहीं बोलेंगे स्टॉक। तो स्टॉक अकाउंट डेबिट कितने रुपए से? Three thousand to premium account. तो प्रीमियम अकाउंट कितने रुपए से? थ्री थाउजेंड। ठीक है, ये हम लोगों ने पहली एंट्री कर ली। दूसरी एंट्री क्या होगी? दूसरी एंट्री वही सिंपल सी, premium account debit to A and B account. अब यहाँ पर कुछ भी उनका रेशो दिया नहीं था तो हम टू इस टू वन में ही बांट देंगे उसे। तो इस थ्री थाउजेंड को टू इस टू वन के रेशो में बांट देंगे, इसका मतलब टू थाउजेंड और वन थाउजेंड इस रेशो में बांट देंगे। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में अच्छे से आ गई होगी। ठीक है, ये हमारी पहली एंट्री और दूसरी एंट्री, इस तरीके से ये पूरा का पूरा क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। तो मुझे ऐसा लगता है कि इसमें आपको हर चीज़ समझ में आ चुकी होगी जो भी मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है। इसके बाद जो है वो हमारा सेकंड मेथड, दैट मीन्स कि रिवैल्यूएशन मेथड बचा है। तो रिवैल्यूएशन मेथड जो है वो मैं आने वाली वीडियो में आपको अच्छे से समझा दूंगा। ठीक है, उसमें क्या है, पूरा होगा तो इस तरीके से ही, पूरा क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व होगा। बस जो goodwill हम जो प्रीमियम अकाउंट है, जैसे यहाँ पर आपने क्या देखा, यहाँ पर ये बोल रहा था कि जब सी का एडमिशन हुआ, जब सी आया तो उस समय जो goodwill कैलकुलेट की गई थी वो बारह हज़ार रुपये थी। तो ये goodwill को क्या करेंगे हम, रिवैल्यूएशन मेथड में असेट्स और Liability को वापस से रिवैल्यू करके वापस goodwill फाइंड आउट करेंगे। उस गुडविल, नई goodwill के हिसाब से फिर इसका वन फोर्थ शेयर निकलेगा, फिर वो चीज़ सॉल्व होगी। ये आने वाला है, ये छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया है बस मैंने आपको। तो आने वाली वीडियो में मैं आपको अच्छे से पूरा डिटेल में समझाऊंगा कि किस तरीके से रिवैल्यू होता है, क्या क्या रिवैल्यू होता है और उसके क्या लॉजिक्स हैं और क्या उसके जो है पूरे पूरे गाइडलाइंस हैं। तो तब तक इंतज़ार करिएगा और जल्दी वो वीडियो आएगी, ऐसा नहीं है। तो मेरे ख्याल से आज की जो वीडियो है वो इतनी काफ़ी लंबी हो चुकी है और काफ़ी आपको समझ में आ चुका होगा। कुछ समझ में ना आया हो तो नीचे comment box तो है ही, वहाँ मुझे डाउट पूछ लीजिएगा। बाकी सारे के सारे नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, बिल्कुल परेशान मत होइएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, इसे लाइक करे बगैर मत जाना। और चैनल को, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना यार, ठीक है। शेयर करना बिल्कुल मत भूलना क्योंकि व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं। मैं चाहता हूँ व्यूज़ कम से कम यार फाइव थाउजेंड तो जाएँ, है ना, इतना तो जाना चाहिए। तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कर देना। और आप चाहो तो मुझसे अपडेट्स के लिए instagram पे और Facebook पे जुड़ सकते हो। तो जाइए जुड़िए यार, वहाँ पर आपको मेरा पर्सनल टच मिलेगा, सीधा जाके आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो मुझे। तो बिल्कुल जाओ और instagram पे मुझे फॉलो करो, Facebook पे फॉलो करो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना है, क्योंकि यार पूरा का पूरा जो है सीरीज़ मैं ख़त्म करूँगा, ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस आपको अच्छे से कराऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। अगला लेक्चर आएगा मंडे को, मंडे को नहीं, आज क्या है, अगला लेक्चर आएगा आपका फ्राइडे को, ठीक है। अगला लेक्चर आपका फ्राइडे को, तब तक के लिए वेट करिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू।